Hello everyone, welcome to my channel stock satellite. चलिए देख लेते हैं आज मार्केट कैसा गया, मंडे को मार्केट कैसा जा सकता है, उसके पीछे क्या लॉजिक है, मंडे को intraday के लिए कौन कौन सा स्टॉक अच्छा मोमेंटम दे सकता है। इस वीडियो में हम लोग डेली एनालिसिस के साथ साथ वीकली एनालिसिस भी करने वाले हैं। आने वाले वीक में मार्केट कहाँ अप डाउन कर सकता है, कौन कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा, वो सारे चीज़ के बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखना। सबसे पहले निफ्टी देख लेते हैं वीकली टाइम फ्रेम में। देखिए ये जो तीन रेड कैंडल आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये जब कैंडल बना भी नहीं था उसी टाइम, उससे पहले मैं आप लोगों से ये चीज़ शेयर कर रहा हूँ कि मार्केट में करेक्शन पेंडिंग है, कंटिन्यूसली मार्केट ऐसे ऊपर जा नहीं सकता। मार्केट अगर नीचे आता है तो कुछ कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स है, वो लेवल दिखा सकता है। उसके बारे में पहले भी आप लोगों से डिस्कस कर चुका हूँ। आप चाहे तो मेरा पिछला जो मैंने वीकली एनालिसिस का वीडियो अपलोड किया अपने चैनल पर, वो जाके देख सकते हैं। एनीवे, अभी देखिए यहाँ पे ये जो लेवल है ये आ सकता है, ये मैंने पहले ही बताया था, उसके पीछे क्या लॉजिक था मैं पहले थोड़ा सा सिंपली आप लोगों से समझा देता हूँ। देखिए यहाँ से टोटल मोमेंटम किया, उसके बाद एक पुल बैक लिया, एक सपोर्ट लिया, ये जो टोटल मोमेंटम था इसका 50-60% से सपोर्ट लेके फिर प्राइस ऊपर की साइड में गया है, राइट। अभी यहाँ से जब मोमेंटम किया, इसका देखिए एग्जैक्टली मैंने फिबोनाची किया है, 60% का लेवल ब्रेक कर चुका है, 50% से अभी प्राइस सपोर्ट ले रहा है, ठीक है। अभी यहाँ से नीचे गिरेगा कि नहीं, कंटिन्यूसली नीचे आएगा कि नहीं, वो बात की बात है, लेकिन अभी यहाँ पे क्लोजिंग दिया, अभी यहाँ पे सपोर्ट लिया इस वीक में। आने वाले वीक में अभी देखिए क्या होता है, कंजिक्यूटिव थ्री वीक मार्केट नीचे गिर चुका है, ठीक है। अभी कोई भी आप पिछला डेटा जाके देख सकते हो, देखिए यहाँ पे तीन वीक नीचे गिरा, फिर मार्केट ऊपर जाना स्टार्ट किया, फिर तीन वीक नीचे गिरा, ऊपर जाना। यूजुअली तीन वीक मार्केट में मैक्सिमम फॉल होता है, उसके बाद मार्केट एक पुल बैक लेता है। अभी ये यहाँ से फिर ऊपर चला जाएगा, यहाँ पे एक छोटा पॉज लेगा, फिर मार्केट नीचे गिरेगा, वो बात की बात है। तो आने वाले वीक में हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मार्केट यहाँ पे एटलीस्ट एक पॉज ले, उसके बाद अगर इस पॉजिंग कैंडल के नीचे कैंडल आने वाले वीक में कैंडल क्लोज करता है, तब हम लोग और ज़्यादा नीचे की साइड में कुछ मोमेंटम और ज़्यादा एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर उस पॉज कैंडल के ऊपर क्लोज करना स्टार्ट कर दे, फिर यहाँ से हम लोगों को एक अपर साइड में मोमेंटम दिख सकता है। अभी इसके पीछे एनालिसिस क्या है वो मैं आप लोगों से शेयर करता हूँ। देखिए एक तो फिबोनाची लेवल्स है ही, हम लोग यहाँ पे दिख ही रहा है सिक्सटी परसेंट का लेवल ब्रेक कर चुका है, अभी सेवनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड के आसपास दिख रहा है, उसके नीचे seventeen thousand five hundred sixty का लेवल है। अभी यहाँ पे एक छोटा सा चीज़ है, देखिए प्राइस जब यहाँ से यहाँ तक मोमेंटम किया, तब अगर ये जो टॉप बनाया था, फिर यहाँ से करेक्शन हुआ, राइट, यहाँ तक, फिर यहाँ से अपर साइड मोमेंटम किया, अभी यहाँ पे एक नया टॉप बना के यहाँ से करेक्शन हो रहा है। हम लोग सिंपली क्या करेंगे, कैलकुलेशन अभी ऐसा एग्जैक्टली काम करेगा ऐसा नहीं है, लेकिन कभी-कभी कैलकुलेशन भी बहुत बढ़िया तरीके से काम करता है। 1354 पॉइंट्स का करेक्शन हुआ था टॉप से बॉटम तक यहाँ पे। अगर मैं यहाँ पे इसको इसको प्रोजेक्ट कर दूँ तो लेवल्स क्या निकल के आ रहे हैं, 17,500 का लेवल निकल के आ रहा है। मैं इसको यहाँ पे मार्क कर देता हूँ।
तो मेरा एक्सपेक्टेशन है कि प्राइस आने वाले वीक में या आने वाले टाइम में यहाँ तक थोड़ा बहुत आ सकता है, इस लेवल के पास आके एक सपोर्ट एटलीस्ट लेके फिर ऊपर साइड में जाने का कोशिश कर सकता है। अभी यहाँ से फिर अप ट्रेंड में कन्वर्ट हो जाएगा, फिर अप साइड में जाएगा, ऐसा प्रोबेबिलिटी मैं अभी तो डायरेक्टली नहीं कह सकता क्योंकि मार्केट इज ऑलवेज सुपीरियर। अभी मार्केट कैसा कैंडल यहाँ पे फॉर्म करेगा, हैमर टाइप का कैंडल बनेगा, उस हैमर का अगर ब्रेकआउट करेगा फिर हम लोग देख सकते हैं आने वाले टाइम में। लेकिन ये 17,530 या 17,500 के लेवल हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। उसके पीछे लॉजिक क्या है, फिबोनाची भी यही कह रहा है, हम लोग का डेटा भी यही कह रहा है और प्राइस एक्शन भी यही फॉर्म हो रहा है कि ऐसे ही एक प्राइस एक्शन बिल्डअप होना चाहिए, ठीक है। तो इसीलिए मैंने जो इस चीज़ का प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है वो आप लोगों से मैंने शेयर कर दिया, ओके। तो ये हम लोगों का लेवल्स है, इसको याद रखना है कि अगर प्राइस नीचे भी आता है तो आने वाले टाइम में ये सारा लेवल हम लोगों के लिए बहुत ही अच्छा सपोर्ट की तरह काम करेगा। डेली टाइम फ्रेम में चलते हैं, आप देख सकते हो कंजिक्यूटिव थ्री डेज से प्राइस यहाँ पे नीचे गिर रहा है और थ्री डेज गिरने के बाद ऑलमोस्ट यहाँ पे अगर आप देखें 600-700 पॉइंट्स के आसपास प्राइस नीचे गिर चुका है। तो यहाँ से अगर प्राइस को नीचे भी जाना है, अगर प्राइस को कंटिन्यू नीचे भी करना है, तो मेरा प्रोबेबिलिटी ये लग रहा है कि प्राइस थोड़ा यहाँ पे एक पुल बैक लेगा। क्योंकि क्या होता है, कोई भी सेलर अगर सेल करता है ना, वो कंटिन्यूसली सेल कर रहा है, सेल कर रहा है, तो उनको एक अट्रैक्टिव प्राइस में चाहिए, एक पुल बैक चाहिए। फिर इस pull back, first pull back में कोई बाय नहीं करता, यहाँ से फिर सेलिंग होगा, एक डबल बॉटम जैसा बनाएगा, फिर यहाँ से अगर ऊपर जाना है फिर यहाँ से नीचे नहीं जाएगा, यहाँ पे टाइम स्पेंड करने के बाद अगर ऊपर जाता है then it's a different story. तो यहाँ पे एक पुल बैक चाहिए, एक पुल बैक होगा, उसके बाद नीचे आएगा ऊपर आएगा वो अलग बात है, लेकिन एक pause to pull back candle हम लोगों को चाहिए, वो एक्सपेक्ट मैं कर रहा हूँ आने वाले वीक में, ठीक है। फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम में चलते हैं, एग्जैक्टली मंडे का क्या प्लानिंग रहेगा उसके बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। अभी देखिए यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजिंग मैटर है क्योंकि मार्केट एक चैनल के अंदर ट्रेड कर रहा है। अगर आप यहाँ पे मैं चैनल थोड़ा बहुत ड्रॉ भी कर दूँ आपको थोड़ा बेटर आइडिया मिल जाएगा। आप देख सकते हैं प्राइस कंटिन्यूसली चैनल के अंदर ट्रेड करा और लास्ट जो एनालिसिस का वीडियो मैंने आप लोगों के लिए अपलोड किया था, जो मैंने कल अपलोड किया था, उसमें मैंने वीडियो के अंदर एज वेल एज थंबनेल के अंदर भी मैंने बता दिया था कि सेल ऑन राइस का सिनेरियो बन रहा है। अगर कल मार्केट गैप डाउन खुल जाता है और डे का लो ब्रेक कर देता है या गैप डाउन खुल जाता है तो हम लोग सेल ऑन राइस के हिसाब से ट्रेड करेंगे। अगर आप देख सकते हैं बखूबी मार्केट वैसे तरीके से ट्रीट किया है, मार्केट में एक हाई बना, सेल होना स्टार्ट हो गया, ठीक है। फिर मार्केट में हाई बना, सेलिंग स्टार्ट हो गया, हाई बना, सेलिंग स्टार्ट हो गया, हाई बना, सेलिंग स्टार्ट हो गया। हर एक हाई पे मार्केट में पकड़ पकड़ के सेलर लोगों ने सेल किया है। यही चीज़ मैं कल बता दिया था, बहुत लोग वीडियो पूरा नहीं देखते, बहुत लोग थंबनेल देके स्किप कर देते, इसीलिए मैंने थंबनेल पे भी डाल दिया था। एटलीस्ट कोई अगर थंबनेल भी पढ़ता है तो उसके माइंड में रहेगा कि मैंने कुछ चीज़ें बता दिया था, अगर उस उसके ऊपर बेस करके भी अगर आप ट्रेड करते हो तो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा। आज का मार्केट एक्चुअली कॉल्स राइटर्स के लिए, मतलब ऑप्शन सेलर के लिए बहुत ही बढ़िया था। टॉप में सेल कर दो, कंटिन्यूसली होल्ड करो, अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। अगर आप ऑप्शन बायर भी हो तब भी बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटीज था सेल करने के लिए bank nifty और निफ्टी दोनों में। यहाँ पे आपको शूटिंग स्टार मिला होगा, उसके इसमें बहुत ही बढ़िया प्रॉफिट। यहाँ पे इनसाइड कैंडल के हिसाब से प्रॉफिट, बहुत ही हर एक जगह पे आपको अच्छा अच्छा अपॉर्चुनिटीज मिला सेल करने के लिए। एनीवे, तो अभी व्यू क्या है, अभी देखिए मार्केट जब एक पर्टिकुलर चैनल के अंदर ट्रेड करता है ना, हम लोग कुछ कर नहीं सकते। मार्केट एग्जैक्टली कल कहाँ पे खुलेगा, मतलब मंडे के दिन कहाँ पे खुलेगा, उसी हिसाब से हम लोग का व्यू रहेगा। देखिए अगर कोई भी बाई का व्यू लग रहा है कि मुझे बाई करना है, तो बाइंग का व्यू अभी आपके मन में आना ही नहीं चाहिए, क्योंकि हम लोग 18,000 लेवल के नीचे ट्रेड कर रहे हैं। 18,000 हम लोगों के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था, जो सपोर्ट ब्रेक हो चुका है। अगर मैं थोड़ा 15 मिनट्स का टाइम फ्रेम में चलता हूँ, एक सेकेंड, हाँ। <clears throat> अगर कल प्राइस फॉर मान लीजिए ये हम लोगों का 18,000 का लेवल है, अगर इन इंस्टेंस कल Gap Up खुलता है, मतलब मंडे के दिन Gap Up खुलता है, उसके बाद यहाँ पे आके साइडवेज होने के बाद 18,000 के लेवल के ऊपर ब्रेकआउट करता है, या बहुत बड़ा Gap Up खुल के 18,000 के ऊपर कहीं पे खुलता है, अनटिल अनलेस 18,000 के ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट नहीं करता, हम लोग बाइंग के बारे में नहीं सोचेंगे। Simple and simple and clear, क्योंकि हर एक राइज होगा, यहाँ पे सेलर लोग बैठे रहेंगे सेल करने के लिए, बेकार में आपका एसएल जाएगा, आपका छोटा प्रॉफिट लेके निकलना पड़ेगा, उससे अच्छा रिस्क मत लो। जब तक 18,000 के ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट नहीं करता, अभी ये नीचे से ऊपर जाए, यहाँ पे आके टाइम स्पेंड करके ब्रेकआउट करे या डायरेक्टली Gap Up खुल के ऊपर सस्टेन करे, वो बात की बात है। 18,000 के ऊपर जाएगा तभी हम लोग बाइंग के बारे में सोचेंगे। अगर मार्केट कल फ्लैट खुलता है, हम लोग सेलिंग के बारे में सोचेंगे। अगर इस बिटवीन रहता है तो थोड़ा बहुत वोलेटिलिटी कर सकता है। अगर फ्लैट खुलते ही डे का लो निकाल देता है, मतलब 17,800 से लेके 17,760 का लेवल अगर निकाल देता है मार्केट, इसके नीचे कैंडल क्लोज करता है, सस्टेन करता है, हम लोग थोड़ा बहुत सेलिंग साइड में प्लान कर सकते हैं, जो हम लोगों को seventeen thousand, seventeen thousand seven hundred, उसके नीचे 17,630, उसके नीचे 17,580 और उसके नीचे 17,540 टू 550, ये सारा level market, sorry 530 to 530, ये सारा लेवल मार्केट दिखा सकता है, ठीक है। नीचे की साइड में बहुत ज़्यादा एग्रेसिव सेलिंग नहीं करेंगे, क्योंकि मार्केट में ऑलरेडी अच्छा खासा सेल अप हुआ है, और टाइटली थोड़ा सा एसएल को ट्रेल करते हुए नीचे की साइड में चलेंगे। अगर एक एसएल हिट हो जाए तो हम लोग थोड़ा पॉज लेंगे, देखेंगे मार्केट में प्राइस एक्शन कैसा बिल्ड हो रहा है। अगर eighteen, seventeen thousand five hundred is going to act as a good support, अगर यहाँ से कोई भी बहुत बढ़िया सपोर्ट कैंडल दिख गया तो थोड़ा बहुत क्वांटिटी को कंट्रोल करके अगर हो सके तो हाफ क्वांटिटी लेके थोड़ा बहुत बाइंग के साइड में प्लान करेंगे। अगर कोई भी नहीं दिखा, अगर मार्केट वहाँ पे वोलेटिलिटी करा तो हम लोग उस जगह पे ट्रेड अवॉइड करेंगे, ठीक है। अगर मार्केट में गैप डाउन खुल गया, Gap Up के बारे में बात कर लिया, फ्लैट के बारे में बात कर लिया, अगर गैप डाउन खुल जाता है, आज क्लोजिंग है 17,800 का, अगर मार्केट 600 टू 500 के बीच में कहीं पे खुलता है तो यहाँ पे थोड़ा वॉलेटिलिटी कर सकता है, क्योंकि 17,500 is going to act as a good support. तो अगर इस बीच में कहीं पे खुलता है तो वॉलेटिलिटी कर सकता है। हम लोग देखना है कि 500 के पास आके कोई सपोर्ट कैंडल बन रहा है कि नहीं। सपोर्ट कैंडल बन रहा है, उस सपोर्ट कैंडल का ब्रेकआउट हो रहा है तो थोड़ा बहुत हम लोग बाई कर सकते हैं, क्वांटिटी कम रखेंगे जब तक 18,000 के नीचे ट्रेड कर रहा है। अगर प्राइस गैप डाउन खुलने के बाद फिर ऊपर आके आज का डे का लो या 17,800 ये सारा लेवल से कोई भी रिजेक्शन कैंडल बन रहा है, क्योंकि ये सेलिंग मार्केट है, कोई भी रिजेक्शन कैंडल बन रहा है उसका ब्रेकडाउन हो रहा है, उसके ऊपर का स्टॉप लॉस डाल के सेलिंग साइड में प्लान कर सकते हैं, अच्छा पैसा हम लोग को दे सकता है। ठीक है, चलिए अभी bank nifty देख लेते हैं वीकली टाइम फ्रेम में। जैसे हम लोगों ने निफ्टी का एनालिसिस किया, bank nifty भी हम लोग वैसे ही करेंगे सेम, लेकिन यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट थिंग्स है जो आप लोगों से शेयर करना था। कंटिन्यूअसली जब यहाँ पे ऊपर जा रहा था at that time I size multiple times मैंने वीडियो के थ्रू से वीकली एनालिसिस में कि ऐसे मोमेंटम नहीं होता, मार्केट एक करेक्शन आ सकता है, और जब करेक्शन ये कैंडल नहीं बना था उस टाइम से पहले बना रहा हूँ, आप जाके पुराना वीडियो मेरा देख सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं फाइव फोर वीक्स का टोटल मोमेंटम एक सिंगल कैंडल ने ले लिया, यहाँ पे इनगल्फ कर लिया है, 2000 पॉइंट का एक सिंगल कैंडल बना है यहाँ पे। अभी आने वाले टाइम में कौन कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा उसके बारे में बात कर लेते हैं। जैसे निफ्टी में हम लोगों ने एनालिसिस किया, यहाँ पे भी सेम करेंगे, एक फिबोनाची सेटअप हम लोग यूज करेंगे, क्योंकि हम लोग अपना एनालिसिस को सिंपल रखना जितना होगा उतना बेटर रहेगा। अभी fifty percent six sorry sixty percent level पे प्राइस आके सपोर्ट रहा है 41,500 का लेवल, उसके नीचे 50% का लेवल है, उसके नीचे हम लोगों का 0.38% का लेवल है। तो ये सारा हम लोगों का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह काम करना चाहिए। अभी भी गोल्डन सपोर्ट रेशियो अभी बाकी है, तो यहाँ से एक हम लोग एक पॉज एक्सपेक्ट कर रहे हैं, जो निफ्टी में भी मैंने आप लोगों से शेयर किया, यहाँ पे भी मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। तो निफ्टी अगर पॉज लेता है या थोड़ा बहुत यहाँ से ग्रीन दिखाता तो यहाँ से भी एक पॉज हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद उस कैंडल के नीचे अगर वीकली कैंडल पे एक कैंडल का क्लोज करता है तो आने वाले टाइम में और ज़्यादा नीचे की साइड में मोमेंटम हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अभी जैसे हम लोगों ने निफ्टी में एक चीज़ किया कि मार्केट में यहाँ पे जो टोटल मोमेंटम हुआ, जो करेक्शन हुआ, उसका टोटल डेटा हम लोगों ने यहाँ पर प्रोजेक्ट किया था, राइट। हम लोग यहाँ पे भी फिर ऐसे ही सेम ऐसा ही करेंगे। इसका जो हाई लगाया था और जो डेटा प्रोजेक्ट हुआ था ऑलमोस्ट 4500 पॉइंट्स है। तो मैं अगर एक सेकेंड थोड़ा सा ये 4500 पॉइंट्स को मैं यहाँ पर प्रोजेक्ट कर रहा हूँ और लेवल निकल के आ रहा है यहाँ पे ऑलमोस्ट 39,800 से लेके 40,000 का लेवल। तो हम लोगों के लिए ये लेवल स्ट्रॉन्ग सपोर्ट होना चाहिए, क्योंकि प्राइस जब ऊपर गया था, इतना करेक्शन होने के बाद प्राइस ऊपर गया, फिर यहाँ से थोड़ा बहुत करेक्शन, अब यहाँ, यहाँ पे बहुत बड़ा मोमेंटम हो चुका है, उसके अगेंस्ट में इतना करेक्शन है, तो इतना बड़ा मैं करेक्शन एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन प्राइस अगर नीचे आता है तो ये करेक्शन भी दिखा सकता है, ये हमें अपने माइंड पे रखना है। तो अभी के लिए हम लोगों के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है 41,600, जहाँ पे आके प्राइस होल्ड कर रहा है, उसके बाद 40,800, उसके नीचे 39,800 से लेके 40,000 का राउंड लेवल, ये हम लोगों के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट होना चाहिए। तो यहाँ से हम लोग एक पुल बैक एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जो प्रोबेबिलिटी है वो आप लोगों से मैंने शेयर कर दिया। अभी एक काम करते हैं, हम लोग डेली टाइम फ्रेम में चलते हैं। यहाँ पे भी आप देख सकते हो कंसेक्यूटिव 3 डेज से प्राइस नीचे गिर रहा है, जो मैंने निफ्टी में बताया था। तो यहाँ पे एक पॉज लेना चाहिए, क्योंकि मार्केट में सेलर्स को भी एक अच्छे प्राइस पे सेल करना चाहिए। एक पॉज होएगा, ऊपर आएगा, फिर उन लोगों को अच्छा अपॉर्चुनिटी मिलेगा, फिर वो लोग सेल करेंगे। अभी तब प्राइस एक्शन बिल्ड होगा कि तब प्राइस नीचे आएगा। अगर फिर ये जो लो बनाए, ये लो को क्रॉस नहीं करता, यहाँ से एक पुल बैक लेता है, एक डब्लू पैटर्न बन जाएगा, फिर यहाँ से अपर साइड में एक हम लोगों को मोमेंटम दिख सकता है। तो आने वाले टाइम में मार्केट में यहाँ पे कैसा प्राइस एक्शन बिल्ड होता है उस हिसाब से हम लोग डिसीजन ले सकते हैं। 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम में चलते हैं, मंडे का एग्जैक्टली क्या प्लानिंग रहेगा उसके बारे में बात कर लेते हैं। जैसे निफ्टी में हम लोगों ने देखा, यहाँ पे भी सिमिलर सिचुएशन है, सेल ऑन राइस का सिनेरियो था, सारा दिन मार्केट इसी रेंज के अंदर ट्रेड किया, मतलब सॉरी इस पर्टिकुलर चैनल के अंदर ट्रेड किया, हर एक राइस पे पकड़ पकड़ के बेचा है सेल सेलर्स लोगों ने, आप देख ही सकते हैं। अच्छा मार्केट था एक्चुअली। आज मैंने टोटल 3 ट्रेड लिया था bank nifty में, उसमें से 2 में प्रॉफिट हुआ, एक में मेरा एसएल चला गया था। थोड़ा एक बार शेयर कर देता हूँ कि कहाँ पे मैंने प्रॉफिट किया और कहाँ पे सेलर मेरा एसएल चला गया, ताकि आपको भी एक बेसिक आइडिया मिले। मैंने यहाँ पे इनसाइड कैंडल पे एक ट्रेड लिया था, बहुत ही बढ़िया प्रॉफिट मिला। फिर मार्केट यहाँ पे थोड़ा साइडवेज था। फिर यहाँ पे मैंने एक ट्रेड लिया था, यहाँ पे डोजी कैंडल के ब्रेकडाउन पे मैंने एक ट्रेड लिया था, मैंने सेवन इस लेवल के आसपास उसको निकाल दिया था। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक ट्रेड लिया था, कंटिन्यूसली प्राइस नीचे आया, यहाँ पे आके एक सपोर्ट था, तो यहाँ पे एक रेड ग्रीन कैंडल बना, जैसे ही नेक्स्ट कैंडल उसके नीचे एक कैंडल क्लोज किया, मैंने यहाँ पे एक ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, लेकिन उसके नेक्स्ट कैंडल पे मेरा एसएल चला गया। उसके बाद प्राइस बाद में नीचे आया, लेकिन वो फैक्टर नहीं है, तो मैंने टोटल तीन ट्रेड लिया था, वन टू एंड थ्री, दोनों में मेरा अच्छा प्रॉफिट हुआ, इसमें बहुत ही बढ़िया प्रॉफिट हुआ, इसमें मेरा अच्छा प्रॉफिट हुआ, इसमें मेरा छोटा सा एसएल गया, और दिन में मैं तीन ट्रेड से ज़्यादा करता नहीं हूँ। एक काम करते हैं, फिफ्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम में चलते हैं। जैसे हम लोगों ने निफ्टी का एनालिसिस किया, यहाँ पे भी ऑलमोस्ट सेम रहेगा, क्योंकि प्राइस ऑलरेडी फोर्टी टू थाउजेंड का लेवल ब्रेकआउट कर चुका है, उसके नीचे प्राइस अभी ट्रेड कर रहा है। तो जब तक फोर्टी टू थाउजेंड के प्राइस अगर Gap Up खुलता है, उसके बाद फोर्टी थाउजेंड के ऊपर निकलता है, या प्राइस डायरेक्टली Gap Up खुल के फोर्टी थाउजेंड ऊपर निकलता है, तब यहाँ से शॉर्ट कवरिंग आ सकता है, क्योंकि जिन लोगों ने भी सेल किया होगा उनका एसएल वगैरह इस लेवल के आसपास होगा, तब यहाँ से शॉर्ट कवरिंग आ सकता है, डायरेक्शनल मोमेंटम अपर साइड में मिल सकता है। तो जब तक फोर्टी थाउजेंड के ऊपर सस्टेन नहीं करता, ये प्राइस नहीं निकलता, मैं बाइंग के साइड में नहीं जा रहा हूँ। अगर प्राइस फ्लैट खुलता है इस लेवल के आसपास, अगर डे का लो निकलना शुरू कर देता है forty one thousand five six hundred से लेके फोर्टी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का लेवल अगर प्राइस निकाल देता है, एक सौ पॉइंट का यहाँ पे सपोर्ट एरिया है, अगर इसके नीचे प्राइस निकलता है, सस्टेन करता है forty one thousand four eighty के आसपास सस्टेन करता है, तो मैं सेलिंग साइड में जाना पसंद करूंगा। अच्छा नीचे की साइड में लेवल दिखा सकता है forty one thousand four hundred, forty one thousand three fifty, forty one thousand two sixty, ये सारा लेवल नीचे की साइड में प्राइस दिखा सकता है। ठीक है, अगर प्राइस इसी रेंज के अंदर रहता है, थोड़ा बहुत वोलेटिलिटी कर सकता है, क्योंकि नीचे 41,600 से 500 एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और ऊपर 41,900 से लेकर 42,000 का स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। अगर प्राइस Gap Up खुलता है, फिर से बता रहा हूँ, Gap Up खुलता है और यहाँ पे आके कोई भी रिजेक्शन कैंडल बनता है, बिकॉज हम लोग डाउन ट्रेंड में हैं, थोड़ा बहुत सेलिंग साइड में है, तो कोई भी रिजेक्शन कैंडल बनता है, उसके बाद रिजेक्शन कैंडल का नीचे की साइड में ब्रेकडाउन होता है, तब हम लोग यहाँ पे सेलिंग भी कर सकते हैं, नीचे की साइड में अच्छा एक मोमेंटम भी हम लोग कैप्चर कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग डाउन साइड पे हैं, सेलिंग का कोई भी प्रेफरेबल हम लोगों को मौका मिले और छोटा स्टॉप लॉस लगाने का जगह मिल जाए, तो मैं सेलिंग साइड में प्रेफर करूंगा। बाइंग तब तक नहीं करूंगा जब तक फोर्टी टू थाउजेंड के ऊपर प्राइस सस्टेन नहीं करता, या तो forty one thousand five hundred के यहाँ पे आके कोई भी सपोर्ट कैंडल नहीं बनाता, सपोर्ट कैंडल का ब्रेकआउट करेगा, तब मैं बहुत ही छोटा क्वांटिटी, क्योंकि प्राइस नीचे ही है, छोटा क्वांटिटी से ट्रेड करूंगा। अगर एसएल भी जाएगा तो मैं मंजूर है, लेकिन अगर मैं बड़ा क्वांटिटी प्लान कर रहा हूँ तो फोर्टी टू थाउजेंड के ऊपर ही प्लान करूंगा जब तक अगर मुझे बाइंग करना है तो। ठीक है, चलिए मंडे के intraday के लिए स्टॉक्स देख लेते हैं। सबसे पहला स्टॉक है महिंद्रा एंड महिंद्रा। एक अच्छे लेवल पे महिंद्रा महिंद्रा दिख रहा है, जहां से रिएक्शन लेके प्राइस नीचे आया था उसी लेवल के आसपास ट्रेड कर रहा है। अगर फ्लैट खुल जाता है उसके बाद एक ब्रेकआउट मिल जाता है, आज का डे का हाई अगर ब्रेक करता है तो हम लोग एंट्री ले सकते हैं। वन टू थ्री जीरो के ऊपर एंट्री रहेगा, वन टू थ्री सिक्स का first target, one two four three का सेकंड टारगेट रहेगा, वन टू टू सिक्स का स्टॉप लॉस डाल के या तो ब्रेकआउट कैंडल के थोड़ा नीचे स्टॉप लॉस डाल के बाइंग साइड में एंट्री कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है हम लोग के लिए एच सी एल टेक। एक अच्छा लेवल पे मल्टीपल टाइम सपोर्ट ले चुका है। अगर इस सपोर्ट का ब्रेकडाउन होता है नीचे की साइड में तो एक अच्छा एक नीचे की साइड में एक मार्केट हम लोग को देख सकता है। वन जीरो टू सेवन के नीचे निकलता है हम लोग सेल कर सकते हैं। One zero two one point fifty का फर्स्ट टारगेट, one zero one six point fifty का सेकंड टारगेट रहेगा। ब्रेकआउट कैंडल के थोड़ा ऊपर बफर रखे, स्टॉप लॉस डाल के सेलिंग साइड में प्लान कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है हम लोगों के लिए एक्सिस बैंक।
यहाँ पे आप देख सकते हो कंटिन्यूअसली प्राइस ऊपर से नीचे गिर रहा है। यहाँ पे एक चैनल बना हुआ है, चैनल के अंदर ट्रेड कर रहा है। अभी अगर चैनल का अपर साइड में एक ब्रेकआउट होता है तो एक ब्रेकआउट मैं एक्सपेक्ट भी कर रहा हूँ। अगर कल फ्लैट खुल के इस चैनल के अंदर खुल के अपर साइड में एक ब्रेकआउट करता है नाइन जीरो टेन का, तो हम लोग इसमें एंट्री ले सकते हैं। नाइन फोर्टीन पॉइंट सिक्सटी का फर्स्ट टारगेट, नाइन नाइनटीन पॉइंट सिक्सटी का सेकंड टारगेट रहेगा। ब्रेकआउट कैंडल के थोड़ा नीचे बफर रख के स्टॉप लॉस डाल के बाइंग साइड में एंट्री कर सकते हैं। लास्ट स्टॉक है हम लोगों के लिए महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंस। बहुत ही बढ़िया लेवल पे दिख रहा है, एक अच्छा प्राइस एक्शन बिल्ड हो सकता है। अगर प्राइस कल इसी लेवल के अंदर कहीं पे खुलता है एक, उसके बाद इस लेवल का एक फिफ्टी मिनट्स का टाइम फ्रेम में एक ब्रेकआउट करता है, एक डब्ल्यू पैटर्न बन जाएगा, तो ब्रेकआउट बेसिस में हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। टू ट्वेंटी थ्री पॉइंट फोर्टी के ऊपर निकलते हैं हम लोग बाई कर सकते हैं। टू ट्वेंटी फोर पॉइंट फिफ्टी का फर्स्ट टारगेट, टू ट्वेंटी सिक्स का सेकंड टारगेट रहेगा। ब्रेकआउट कैंडल के नीचे बफर रख के स्टॉप लॉस डाल के बाइंग साइड में एंट्री कर सकते हैं, अच्छा पैसा दे सकता है। आज के वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद।